chole bhature एक ऐसी डिश है जिसके लिए हमारा प्यार कभी कम नहीं होता। ये एक इमोशन है। भटूरे इतने नरम, इतने मुलायम कि दूसरे दिन भी एकदम फ्रेश लगेंगे। और Chole जो एरोमेटिक बनाएंगे होममेड मसाला के साथ, तो कोई स्पेशल मसाला भी नहीं चाहिए।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम भटूरे का डो लगा लेंगे। तो उसके लिए एक तिहाई कप सूजी या रवा ले लें और इसमें हम डाल देंगे आधा कप खट्टी दही। घर पे जमाया हुआ भी दही इस्तेमाल कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच नमक और इसके साथ एक छोटा चम्मच चीनी। नमक और चीनी बराबर मात्रा में डालें। अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे और इसके बाद इसे दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दें ताकि सूजी और दही जो है वो फर्मेंट हो जाए। सूजी अगर दही से फूल जाएगा तो जो आप भटूरे बनाएंगे ना उसमें जाले अच्छे आएंगे। तो अब हम इसे ऐसे दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका डो बनाएंगे। तो दो मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे सूजी जो है वो फूल गई है, दही को एब्जॉर्ब कर ली है। तो अब हम इसमें डाल देंगे मैदा। तो यहाँ पे मैं दो कप मैदे का इस्तेमाल कर रही हूँ। फिर हम इसमें आधी छोटी चम्मच Baking soda डालेंगे। बेकिंग पाउडर नहीं, Baking soda ही डालना है। वही दही के साथ अच्छे से मिक्स होता है और उसके बाद ये जो डो को फर्मेंट होने में हेल्प करता है। तो यहाँ पे दही और Baking soda डालने के बाद इसे ऐसे मिला दें, अच्छी तरह रब करके मिक्स करें और उसके बाद पानी डाल के हम इसका एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे। ये देखिए एकदम ऐसे खुरदुरा हो जाएगा। तो नॉर्मल पानी इस्तेमाल करें, ठंडा या गर्म नहीं। जो रूम टेम्परेचर पे पानी पीने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वही पानी से हम इसे गूंद लेंगे। अगर आपके पास Baking soda नहीं है तो आप उसकी जगह इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इनो की क्वांटिटी दुगनी करनी है। मतलब हमने यहाँ पे आधी छोटी चम्मच सोडा लिया है तो इनो आपको एक छोटी चम्मच लेना पड़ेगा। अब हम इन सबको अच्छे से मिला के ऐसे एक सॉफ्ट डो लगा लेंगे और इसके बाद ढक के हम इसे कम से कम एक घंटे के लिए रखेंगे। अगर डो को आप ज़्यादा देर के लिए रखेंगे ना तो आपका भटूरा और भी ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो मैं यहाँ पे इसे एक घंटे के लिए रख देती हूँ और तब तक हम चलते हैं Chole बनाने के प्रोसेस में। तो Chole बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप Chole रात भर पानी में भिगो के रखे थे। ये देखिए भिगोने के बाद इसका पानी निकाल दिया है मैंने और अब हम इसे उबाल लेंगे। तो उबालने के पहले क्या करेंगे ना कि एक सूती का कपड़ा ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची और इसके साथ एक छोटे चम्मच चाय पत्ती। आप इसकी जगह टी बैग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टी बैग सबके घर में नहीं रहता है, इसलिए आप सूती के कपड़े में इन तीनों को बांध दें और इसके बाद हम इसे Chole के साथ कुकर में डाल देंगे। तो यहाँ पे ये Chole को मैं प्रेशर कुकर में डाल देती हूँ। एक छोटे चम्मच आप इसमें नमक डाल दें, पानी डाल देंगे। तो जितने हम Chole इस्तेमाल कर रहे हैं ना वो अच्छे से डूब जाए उतना ही पानी डालना है। मिला दें इसे। इसके बाद हम इसमें ये पोटली रख देंगे। आप चाहिए तो इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच Baking soda भी डाल सकते हैं, उससे Chole सॉफ्ट हो जाते हैं, लेकिन कभी-कभी वो ओवर कुक हो जाते हैं, इसलिए मैं यहाँ पे सोडे का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। तब हम इसे गैस पे रख देंगे और इसके बाद छः से आठ सीटी तक उबालें। छः से आठ सीटी में Chole जो है वो बहुत ही आसानी से पक जाते हैं। तो जब तक ये उबल रहे हैं ना तब तक हम मसाला बना लेते हैं Chole के लिए। आप चाहिए तो रेडीमेड मसाला इस्तेमाल करें या ऐसे घर पे एकदम एरोमेटिक मसाला बना सकते हैं। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने साबुत धनिया लिया है, एक चम्मच जीरा ले लेंगे, इसके साथ हम एक चम्मच सौंफ ले लेंगे, सौंफ ज़रूरी है इसमें।
पाँच से छः लवंग ले लेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा जायफल, जावित्री ले लेंगे, तीन से चार हरी इलायची डाल दें। इसके साथ हम इसमें यहाँ पे ये दालचीनी, काली मिर्च और लास्ट में हम सूखे लाल मिर्च डाल देंगे। तो सूखे लाल मिर्च मैं बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं छोले में लाल मिर्च पाउडर भी इस्तेमाल करूँगी। इन सबको एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रोस्ट कर लें और जैसे ये थोड़ा सा भुन जाएगा गैस को बंद कर दें और इसके बाद थोड़ा सा ठंडा करके आप इसे ब्लेंड कर लें। तो ये हमारा होममेड पंजाबी छोले मसाला जो है वो बन के तैयार हो जाएगा। आप इस मसाले को स्टोर करके महीनों तक रख सकते हैं और जब भी छोले बनाएं ना तो इसमें ये मसाले डालें, उससे छोले से जो खुशबू आएगी ना कि घर के पड़ोसी के भी लोग आके आपसे रेसिपी पूछेंगे। तो मेरा नाम मत लीजिएगा, अपना ही नाम बताइएगा क्योंकि मेहनत तो आप ही की रहेगी। तो यहाँ पे हमारे छोले जो है वो उबल चुके हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसके बाद सीटी निकाल के इसे खोल लेंगे। प्रेशर निकाल दें अच्छे से, उसके बाद कुकर को खोलें। तो ये हमारे छोले जो है वो अच्छे से उबले हुए दिख रहे हैं। ये पोटली हटा देंगे, इसका कोई काम नहीं है। और इसके बाद छोले को एक बार प्रेस करके चेक कर ले, अगर ये नहीं पके हैं तो आप थोड़ा सा और सीटी लगा सकते हैं इसमें, मतलब दो तीन सीटी और लगा दे। लेकिन यहाँ पे ये देखिए इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाना है। तो छः सीटी में ये छोले एकदम सही से पके हुए हैं। तो छोले को हमने उबाल लिया है, मसाला बना के रखा है। तो अब हम चलते हैं ग्रेवी बनाने के प्रोसेस में। तो ग्रेवी बनाने के लिए एक पैन में हम तेल गरम करेंगे और तेल में डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और उसके साथ दो तेज़पत्ता। तो तेल गरम होते ही जीरा तेज़पत्ता डाल दें, इसके साथ एक बड़ी इलायची डाल दें। इन तीनों का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक काट के रखा है। प्याज डाल दिया और प्याज को तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे भून लें। जब प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे प्याज को हमने पका लिया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें ये अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे एक बड़ा चम्मच और इसे मिला देंगे। जैसे ही अदरक लहसुन पक जाएगा हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए डाल देंगे। आप चाहिए तो टमाटर की पेस्ट या टमाटर की प्यूरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि इसे दो से तीन मिनट तक पकने देंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे प्याज टमाटर को हमने पका लिया है। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर इस्तेमाल करेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर तीखा कम होता है। तो यहाँ पे इसे डाल दिया मैंने। पैन को कवर कर दे और तीन से चार मिनट पकने दें। तीन चार मिनट बाद हम देखेंगे कि यहाँ पे प्याज टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हमने जो पंजाबी मसाला बनाया था ना, वो मसाला पाउडर इसमें डाल देंगे। पूरा मसाला डाल दें, मिला दें इसे और मसाला डालते ही बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तब हम इसमें ये उबले हुए छोले डाल देंगे और इसके साथ डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। ध्यान रहे छोले में हमने नमक डाला था तो नमक आपको यहाँ पे थोड़ा कम डालना है। अब हम इसे ढक के तीन से चार मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे बिना पानी के।
और जब तक ये पक रहा है ना, तब तक गैस के दूसरे साइड हम पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। छोले में हम गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। गर्म पानी से ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है, कलर बहुत अच्छा आता है। अगर आपने मेरे किचन टिप का वीडियो देखा होगा तो मैंने ये बात बताई है। तो यहाँ पे Chole जो है वो मसालों से अच्छे से मिक्स हो गए हैं। आप चाहिए तो ड्राई छोले मसाला भी ऐसे बना सकते हैं, बिना पानी के बहुत अच्छा लगता है। टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम इसमें दो छोटे चम्मच आमचूर का पाउडर डाल देंगे। आप इसकी जगह चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास अनारदाना पाउडर है तो वो भी डाल सकते हैं। तीनों में से कोई एक चीज़ डालें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये उबला हुआ पानी। तो यहाँ पे जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उसके हिसाब से आप इसमें पानी डालें। तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी गर्म किया था, पूरा डाल दिया मैंने। मिला दे इसे अच्छे से। Aamchur powder से छोले में खट्टा मीठा फ्लेवर आता है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। अब हम इसे ढक के गैस का फ्लेम कम कर देंगे और तीन से चार मिनट पकने देंगे। तीन चार मिनट बाद हम इसे एक बार ऐसे मिक्स करेंगे। अगर आपको चाहिए तो थोड़े से छोले को आप इसमें मैश कर सकते हैं जिससे ग्रेवी आपकी थिक हो, लेकिन यहाँ पे हमने प्याज टमाटर काफ़ी इस्तेमाल किया है जिसकी वजह से इसे मैश करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपने छोले को उबालते वक्त सोडा डाला है तो वो ऐसे ही इसमें मैश हो जाएगा। तो यहाँ पे छोले की जो थिकनेस है वो एकदम परफेक्ट है, ये आप देख सकते हैं। मैंने इसे टोटल पाँच मिनट पकाया है पानी डालने के बाद। तब हम इसे यहाँ से हटा देंगे, मतलब अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो इसे मैं अलग रख देती हूँ और तड़के पैन में दो बड़े चम्मच घी डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। तो यहाँ पे ये लहसुन डाला मैंने, अदरक डाला और इसके साथ हरी मिर्च, तीनों को थोड़ा सा भून ले और इसके बाद हम इसमें आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। तो यहाँ पे कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। गैस को बंद किया मैंने। जैसे ही तेल थोड़ा ठंडा हो जाए ना, तब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डाल दें आधी छोटी चम्मच, लेकिन अगर आपको तीखा बहुत ज़्यादा नहीं पसंद है तो कश्मीरी लाल मिर्च को तड़के में स्किप कर सकते हैं, बस इसका तड़का लगा दे। तो यहाँ पे ये मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल दिया। ध्यान रहे कि घी तेल ज़्यादा गर्म है तो लाल मिर्च पाउडर जल जाएगा, इसलिए थोड़ा ठंडा करके डालें। और ये तड़का मैंने मज़ेदार छोले के ऊपर डाल के इसे बंद कर दिया। पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ दें, उसके बाद निकाल के आप इसे सर्व करें। और ये हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी छोले जो है वो बन के तैयार है। अगर आपने इस तरीके से छोले नहीं बनाए हैं तो एक बार मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। तो छोले तो हमने बना लिए, अब हम चलते हैं भटूरा बनाने के प्रोसेस में। तो डो यहाँ पे हमारा फर्मेंट हो चुका है, ये देखिए फूल भी गया है थोड़ा। तब हथेलियों से मार मार के इसे ऐसे थोड़ा सॉफ्ट कर ले और इसके बाद इसकी लोई बना ले। अगर ये ज़्यादा चिपक रहा है आपके हाथों में तो थोड़ा सा मैदा आप लगा सकते हैं। तब हम इसकी लोई बना लेंगे और उसके बाद इसे रोल कर लेंगे। जब भी आप भटूरा बनाएं तो ध्यान रहे कि तेल आप पहले से गर्म होने के लिए रखें गैस पे, और जो छानने का बर्तन है ना वो बड़ा रखें ताकि भटूरी जो है वो अच्छे से ज़्यादा स्पेस में फूल पाए। मैदे को आप कितना भी रोल करें वो श्रिंक होना ही है, तो आप इसे थोड़ा बड़ा रोल करें और बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रोल करें।
भटूरा मैंने रोल कर लिया है, तेल मैंने पहले से गर्म होने के लिए रखा था। एकदम गर्म तेल में आपको इन भटूरों को ऐसे साइड से डालना है, ये देखिए हाथ बचा के, और उसके बाद तुरंत इसके ऊपर गर्म तेल डालना है। जैसे ही आप इसके ऊपर गर्म तेल डालना शुरू करेंगे, ऊपर की लेयर जो है वो फूलने लगेगी, ये देखिए, और इसके बाद तुरंत इसे ऐसे पलट दे। भटूरा फ्राई करते वक्त तेल का टेम्परेचर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। अगर तेल ज़्यादा गर्म है तो तुरंत ब्राउन हो जाएगा, कम गर्म है तो हल्के कलर का होगा, फूलेगा नहीं। तो इस वजह से तेल ज़्यादा गर्म हो जाए तो गैस का फ्लेम थोड़ा कम करना है, और जैसे ही तेल थोड़ा आपको लगे कि टेम्परेचर कम हो गया है तो गैस का फ्लेम हाई करना है। तो ये हमारा एक भटूरा बन के तैयार है, इसे मैं निकाल लेती हूँ और सेम प्रोसेस से बाकी के भटूरे को तल लेंगे। भटूरे का शेप आप बड़ा या छोटा अपनी मर्जी से करें। बहुत ज़्यादा भटूरा अगर बड़ा बनाएंगे तो कढ़ाई जो है वो आपको चौड़ी रखनी पड़ेगी, अगर आप छोटे कढ़ाई में करेंगे तो ये फूलेगा नहीं अच्छे से। तो यहाँ पे ये वाला भटूरा थोड़ा मैंने बड़ा रखा है, लेकिन इसके ऊपर तेल डालने के लिए जगह नहीं है, ये आप देख सकते हैं। तो भटूरे को बेलते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको कढ़ाई कितनी बड़ी इस्तेमाल करें या तेल कितना इस्तेमाल करें, उसके ऊपर आप उसे रोल करें। तो भटूरा बनाते वक्त आपको एक बात का ध्यान रखना है कि सूजी, दही, नमक, चीनी को मिक्स करके पहले रख देना है। उसके बाद मैदा डाल के डो बनाएं और उसे कम से कम एक घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे के लिए फर्मेंट होने दें और उसके बाद ऐसे रोल करके ज़्यादा गर्म तेल में ऐसे फ्राई करें। भटूरे बनाते वक्त आपको एक बात का ध्यान और रखना है कि इसे पहले से रोल करके नहीं रखें, इसे रोल करें और ऐसे गर्म तेल में डाल दें। संग संग प्रोसेस आपको ये फॉलो करना है। फिर इसके ऊपर ऐसे गर्म तेल डालें, गैस का फ्लेम हाई रखें, तभी आपके भटूरे जो हैं वो सही से फूलेंगे। ये देखिए, इस भटूरे को आप दूसरे दिन भी खाएंगे तो ये मुलायम ही रहेंगे, कड़ा हो ही नहीं सकता है, इसकी गारंटी है। तो ये हमारे मज़ेदार भटूरे बन के तैयार है। ये देखिए, इसे मैं निकाल लेती हूँ और अब हम चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। तो सर्व करने से पहले आप क्या करें कि थोड़े से प्याज लें और उसके ऊपर लाल मिर्च पाउडर, नमक डाल के इसे मिला दें। थोड़ा सा आप इसमें नींबू भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी ये बहुत अच्छा लगता है भटूरे के साथ। तो अब हम क्या करेंगे कि इसे सर्व कर देंगे। तो सर्व करने के लिए मैंने प्याज, हरी मिर्च और अचार रखा है पहले से प्लेट में, और ये एकदम कढ़ाई से निकले हुए भटूरे प्लेट में रख देते हैं और इसके साथ ये मज़ेदार छोले, है ना, बहुत ही टेम्पटिंग दिख रहा है। तो बाज़ार से अच्छी, टेस्टी और हाइजीनिक तरीके से छोले भटूरे आप घर पे बनाएं, वो भी इतने आसान तरीके से। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि भटूरे तोड़ने के बाद जो है, अगर इसमें ऐसे जाले आए, मतलब भटूरे आपके एकदम सही से बने हुए हैं और ऐसे भटूरे कड़े नहीं होते हैं, बहुत ही मुलायम रहते हैं। तो बेफिक्र होके मुझ पर भरोसा करके आप इस रेसिपी को ट्राई करें, आप हर बार ऐसे ही छोले भटूरे बनाना पसंद करेंगे।